तो मेरे भाई वोमेन मैच कवर करेंगे, लेकिन अभी जो India वोमेन और ऑस्ट्रेलिया वोमेन्स का रिजल्ट निकला वहाँ पर हम लोगों ने वन साइडेड विन किए। इनके अलावा टी टेन बरबाडोस का दिए थे, वो भी काफ़ी अच्छा गया, बारिश बाधित नहीं होता तो सारे लीग मिनी जीएल जो था सारे मिनी जीएल पे रैंक वन होते, हालांकि प्रॉफिटेबल रहा। रिसेंट दो मंथ से भी अच्छा जा रहा था, कुछ टाइम मैंने मैच कवर नहीं किया क्योंकि अच्छे मैच नहीं थे। आज दो मैंने मैच कवर किया और दोनों प्रॉफिटेबल रहा। तो बात करेंगे MP women versus Saurashtra women's के बीच जो यहाँ पर खेला जाएगा ओडी मुकाबला, तो इसमें हम लोग बेहतर करने के प्रयास करेंगे हमेशा की तरह। मेरे भाई अगर यदि आप इस मुकाबले को हमारे साथ खेलना चाहते हो तो हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि वहाँ पर मिलेगा आपको फाइनल टीम, जिस टीम से मैं खुद खेलता हूँ। इनके अलावा जीएल का team, pitch report, playing eleven, यानी कि बेहतर से बेहतर, शानदार से शानदार टीम बनाने के लिए जितने चीज़ों की आवश्यकता होती है ना मेरे भाई, सारा कुछ टेलीग्राम चैनल पे ही प्रोवाइड करता हूँ। तो आपको ज्वाइन करना किस प्रकार है, तो मेरे भाई हमारा टेलीग्राम चैनल आपको इस प्रकार से दिखाई देगा, पचपन पॉइंट पाँच के सब्सक्राइबर के आसपास। यहीं पे आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक या फिर वीडियो के फर्स्ट कमेंट पे लिंक होगा, उनकी सहायता से जुड़ोगे ये ओरिजिनल चैनल पे चले आओगे और यहाँ पर बिल्कुल फ्री टीम आप ले सकते हो। तो मेरे भाई मध्य प्रदेश वोमेन्स का देखा जाए, देखो दोनों टीम सीरीज में कुछ मुकाबले खेल रखे हैं, करियर रिकॉर्ड भी हम लोग वैसे डोमेस्टिक मैच लगातार हम लोग कवर करते हैं तो पता है। पी खेमार की बात की यहाँ पर देख सकते हो 117 रन मेरे भाई यहाँ पर जड़ दिए, ग्यारह चौके दो छक्के। ए शर्मा भी यहाँ पर शतक 103 रन। ए दुबे की बात करें चौदह, एस तिवारी यहाँ पर चौवन। इनके अलावा एन सिंह की बात करें कमाल का ऑलराउंडर है, गेंदबाजी भी करेगा। पी यादव एक रन, हालांकि गेंदबाजी अच्छा खासा ये करती है। गेंदबाजी देखोगे तो यहाँ से एन सिंह यहाँ से दो मेडन डाल गया, हालांकि विकेट ले गया, लेकिन गेंदबाजी काफ़ी बढ़िया और करियर रिकॉर्ड भी बढ़िया। एम गवाडे की बात करें पाँच ओवर सोलह रन देकर दो विकेटें। भी शर्मा ने चार मेडन के साथ तीन विकेटें, भाई कमाल का है, कैप्टन वीसी जीएल का तगड़ा चॉइस होगा। एस डेंगोरे की बात की जाए नौ ओवर में चार मेडन एक विकेटें। पी सोनी तीन मेडन के साथ दो विकेटें लेके भाई। पी यादव भाई दस ओवर में आठ मेडन, मुझे तो थोड़ा सा शक लग रहा है स्कोर कार्ड पे, लेकिन गलत तो नहीं होगा। दो रन मात्र देकर एक विकेट लेके भाई, सोच सकते हो कितनी कमाल की गेंदबाजी, सही सटीक लाइन लेंथ भी काफ़ी बढ़िया रहा होगा और साथ में ये बल्लेबाजी भी कर लेते, थोड़ा सा इस पर ज़्यादा नज़र रखना है। इनके अलावा दूसरा टीम जो कि थोड़ा सा कमज़ोर नज़र आ रहा है, इनके अलावा यहाँ से देख सकते हो पी मधवदिया की बात की जाए दस ओवर में दो मेडन डाले और इक्कीस रन। आर धावी की बात किया कैप्टन ने बयालीस रन देकर दो विकेट लिए, बढ़िया। आर मोटा की बात की जाए नौ ओवर में बत्तीस रन देकर एक विकेट, स्पिन गेंदबाजी करवाती है। इनके अलावे देखा जाए एन चौदह की की बात की जाए तो नौ दशमलव वन ओवर की गेंदबाजी की दो मेडन साथ चार विकेटें ले गए। एन ओझा ने यहाँ पर दो विकेटें ले गए। इनके तरफ से एन चवडा की बात की जाए चार विकेटें ले, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी और कमाल की गेंदबाजी, करियर रिकॉर्ड भी बढ़िया है। एस धारानी की बात की जाए दो ओवर में, हालांकि ज़्यादा नहीं, पार्ट टाइम गेंदबाजी वैसे किया, नौ रन देकर नाबाद रहे। बाकी यहाँ से देखोगे यू जितावा की बात की जाए यहाँ पर तैंतालीस का योगदान दिया। पी ए पटेल ने यहाँ पर पंद्रह, जे जडेजा ने यहाँ पर सात, इनके अलावा आर रूपारेल की बात की जाए सत्रह का योगदान दिया। इनके अलावा ए पटेल ने चौबीस का योगदान दिया। तो इस प्रकार से इनका रहा। इनकी टीम थोड़ी सी कमज़ोर है तो नज़र रखना, बस इनका इंपॉर्टेंट प्लेयर बल्लेबाजी में जे जडेजा इंपॉर्टेंट रहेगा। इनके अलावा ये गेंदबाजी में बढ़िया है। तो मेरे भाई ज़्यादा कुछ देखने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, जो इंपॉर्टेंट है वो है कॉम्बिनेशन। चलिए उनके ऊपर हम लोग बात करते हैं, लेकिन इससे पहले यदि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो मेरे भाई तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि Dream11 से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है मैं सबसे पहले इन्फॉर्मेशन देता हूँ। इनके अलावा कोई जानकारी लेना हो इंस्टा पे मैसेज करो, मैं वहाँ पर सारे लोग का रिप्लाई देता हूँ, वो भी बेहतर तरीका से। तो दोस्तों यहाँ पर विकेट कीपिंग सेक्शन में रूपारेल के अलावा किन्हीं अन्य को पिक करने की ज़रूरत नहीं है। इनके अलावा एम गवाडे की बात की एक गेंदबाज है तो बढ़िया ऑप्शन रहेगा। इनके अलावा जे जडेजा करियर रिकॉर्ड बढ़िया, हालांकि लास्ट मैच अच्छा नहीं किया। ए शर्मा भाई, ए शर्मा कमाल का ये भी प्लेयर है और ये देखा जाए तो इन्होंने अभी शतक रिसेंटली जड़ के आया। इनके अलावा ये भी जितवा की बात कीजिए, ये भी इन्होंने यहाँ पर शतक जड़ दिया। तो मेरे भाई कमाल का भी इन लोगों को पिक करना चाहिए, लेकिन मैंने ज़्यादा से ज़्यादा गेंदबाज लेने का प्रयास किया। उसमें देखोगे एक गेंदबाज आर मोटा जो कि दस ओवर करना चाहिए और स्पिन गेंदबाजी करती है, तो इनको भी पिक करने का कोशिश कर रहे हैं। इनके अलावा दो शतक वीर को यहाँ से पिक करना चाहिए, हालांकि यहाँ पर बल्लेबाजी में गेंदबाजी ऑप्शन मिला। तो फिलहाल के लिए आप ये team सेव करो, बाकी हम लोग रिस्क लेते हैं और लेने से डरेंगे भी नहीं। तो मेरे भाई ये team सेव कर लो, इसमें जो भी चेंज होगा आपको अपडेट कर दिया जाएगा अपने Telegram channel domestic playing eleven पे। तो आशा करते हैं भगवान की कृपा से हम लोगों का रिजल्ट बेहतर जाए। आप लोग भी भगवान से यही दुआ करो कि ये मुकाबला हम लोगों के लिए अल्ट्रा क्लीन जाए, मिलकर पैसा छापे कमाए और खेलते रहो Domestic Playing11 के साथ। हमेशा स्वस्थ रहो, मस्त रहो और जीएल पे फोकस ज़रूर खुद से एक team किया करो।